गुड मॉर्निंग फ्रेंट्स फ्रेंट्स डार्क सलकल या फिर आखों के नीचे के काले पन एक ऐसी समस्या जिससे आप बड़े परिशान रहते हैं जिसको आपको बार-बार छिपाना पड़ता है उसकी बाद भी लोग आपको टोक देते हैं कि आपके आखों के नीचे आजकल काला पनसा दिखने लगा है वहाँ की इसकी प्राउनिस ही हो रही है डार्क हो रही है जिसको आपको छिपाने के लिए तमाब जतन करने पड़ते हैं क्रीम लगाते हैं पौडर लगाते हैं मसाज, ब्लीज, फेस, यल, फेस, और पता नहीं न जाने क्या क्या आप करते हैं सारे जतन कर लिये हैं फिर भी ये समस्या आपकी बनी हुई है ये एक ऐसी समस्या जो आपके चेहरे के गलो को कम कर दे रही है आपका अच्छा भल है चेहरे का गलो कम हो जा रहा है एक ऐसी समस्या जिसकी वज़ा से आप अपने उमर से ज़्यादा के दिखने लगे हैं एक ऐसी समस्या जिसकी वज़ा से आपका चेहरा हमेशा थका थका सा लगता है टायर्ड सा लगता है एक ऐसी समस्या जिसके वज़ा से आपका सारा ग्लोट थोड़ा सा डाउन हो रहा है आज हमें इसी महत्वपूंट टॉपिक के उपर चर्चा करेंगे महत्वपूंट बीमारी के उपर चर्चा करेंगे ये जानेंगे कि ये समस्या क्यों डवलप होती है क्या इसके कारण है जिसकी वज़े से ये समस्या हमें डवलप हो गई है जिसको मैं ठीक करके सेल्फ ठीक हो सकता हूँ या फिर मैं इजली ठीक हो सकता हूँ कारणों के साथ साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा इस समस्या पे जो सबसे असरदार तीन हुमियोपेथिक दमाईयां होती हैं उनकी information दोंगा कि किस condition में उन दमाओं को आप यूज़ कर सकते हैं जो आपको best result दे तो dear friends मैं हूँ Dr.S.K.Pandae बहुत-बहुत स्वागत है मेरी YouTube चैनल पे आपका dear friends dark circle की समस्या ये cosmetic problem होती है mainly cosmetic problem होती है ये कोई बहुत बड़ी health problem नहीं है कि कहा जाए कि इसकी वज़े से कोई जानमाल का खत्रा हो जाएगा फिर भी ये परिशान करने वाली problem होती है इसके कारणों की अगर बात करें तो सबसे पहला कारण यही होता है यदि आपको enemia डवलप हो रहा है means आपके सरीर में खून की कमी डवलप हो रही है वो किसी भी वज़े से हो सकती है चाहे आपको nutrition धंका नहीं जा रहा है चाहे आपके सरीर से कहीं से blood loss हो जा रहा है माताओ पहनों की बात करें यदि आपके menstrual bleeding बहुत ज़ादा हो रही है, महीने में बहुत ज़ादा blood loss हो रहा है ऐसे patient जिनको कोई skin की problem है, skin की कोई समस्या है जिसे आखों के नीचे बहुत ज़ादा itching होती है, means dermatitis हो गया है, eczema हो गया है ऐसे patient जो बहुत ज़ादा mentally परिशान होते हैं, जो बहुत ज़ादा तनाव में रहते हैं, चिंता में रहते हैं, stress रहते हैं जो लोग depression anxiety के सिकार रहते हैं, उनमें भी बहुत एजली dark circles डवलप हो जाते हैं और वो पता चलने लगते हैं dear friends, जिनको sleep proper नहीं है, ऐसे patient जिनकी sleep proper नहीं है, तरीके से सोते नहीं है studies कहती हैं कि ऐसे लोग जो बहुत ज़ादा sun exposure में रहते हैं, उनका काम ऐसा है, उनको धूप में बहुत ज़ादा रहना पड़ता है ऐसे patient जिनका hydration कम है, कम पानी पीते हैं, उन लोगों में भी ये दिक्कत डवलप हो सकती है studies कहती हैं कि ऐसे लोग जो बहुत ज़ादा alcohol का सेवन करते हैं, जो बहुत ज़ादा smoking करते हैं ऐसे patient जिनकी genetic में ऐसी समस्या चली आ रही है, उनमें भी ये दिक्कत देखने को मिलती है ये कुछ important से कारण होते हैं, ये समस्या सो निपटने की अगर हम बात करें तो इसमें कुछ important से दवाया होती हैं, जिनका बहुत अच्छा रोल देखा गया है इसमें सबसे पहली medicine का नाम जो आता है वो होता है acetic acid, ऐसे patient जो हमेशा थका थका समयसूस करते हैं, अपने आपको energetic महसूस ही नहीं करते हैं, dis energetic रहते हैं, हमेशा weakness लगी रहती है ऐसे patient जिनको mind का भी concentration बड़ा अच्छा नहीं रह पाता है, ऐसे patient जिनका चेहरा पीला रहता है, जिनका चेहरे का look बड़ा waxy सा है, means बहुत ज़्यदा तैली ये तोचा है, बहुत oily skin है ऐसे patient जो बहुत ज़्यदा अपने partner के साथ, अपने wife के साथ physically indulge रहते हैं, बहुत ज़्यदा indulge रहते हैं, ऐसे patient जो किसी वज़़े से बहुत ज़्यदा तनाओ या चिंता में रह रहे हैं, उन लोगों में STKC अच्छा काम करती है, इस medicine की 30 potency की चाचार बुदे, लेने से अच्छा result आपको मिल सकता है, नेक्स medicine का नाम आता है फिरमेट, ऐसे patient जिनको एनीमिया है, खून की कमी है, और उनमें dark circles डवलप हो रहे हैं, और वो day by day increase करते जा रहे हैं, यदि माताओं बहनों की बात करें तो हो सकता है, मैंस्ट्रूल बलड बहुत ज़्यदा निकल रहा हो, या फिर खाने में iron की कमी आ जा रही हो, एनीमिया डवलप हो गया हो, medicine की 6x potential लेनी है, और चार चार बुदे सुबर दोपर शाम तीन बार लीजिए, यदि आपको एनीमिया ज़ादा है, तो इसकी चार चार गोलियां दिन भर में चार बार भी आप यूज़ कर सकते हैं, अच्छा result मिलता है, यूज़ करने का तरीका ये होता है, कि इसकी चार चार गोलियों को मों में डाल के टॉफी जैसा चूज लिया जाता है, नेक्स मेडशन होती है, नाइटरम कार बड़ी अच्छी मेडशन होती है, ये skin cells को stimulate करती है, जिससे skin की oxygen supply बढ़ जा सारे pimples आ रहे हैं, बार-बार इसकिन में ऐसी समस्या develop हो रही है, तो उनमें भी नाइटरम कार दी जाती है, अच्छा result मिलता है, इस मेडशन की 6C potency, lower potency अच्छा काम करती है, इसकी भी 4-4 बूदे, सुबर 2-5 शाम 3 बार लिजे, effective result पाएंगे, अच्छा result पाएंगे, द हमने कुछ आपको important सी दवाईयां बताएं, जिनके result अच्छे देखे गए, इनके अलावा भी ऐसी condition में तमाम दवाईयां काम करती हैं, और अच्छा result मिलता है, जिनमें बर्बरी सिक्विफोलियम का यूज़ कर सकते हैं, सीपिया का यूज़ होता है, सिमीसी फ्यूगा का यूज़ होता है, सिट फॉस का यूज़ होता है, इस तरह से तमाम दवाईयां ऐसी होती हैं, जिनका यूज़ हम करते हैं, वो patient की symptoms की similarity के हिसाब से दिया जाता है, जिनके अच्छे result मिलते हैं, इन दवाईयों का आप फायदा लें, लोगों को वीडियो सेयर करें, थैंक क्ज़ं, धूज़ हूए नह का यूज़ नहीं हो नहीं अन